असलमालेकूम, उमीद करती हूं कि आप सब ख़ेर से होंगे, आमीन सुमामीन, मैं आज टमाटे गोश बनाने जा रही हूं आपको इसका तरीखा बठलोनी, यह आदा किलो टमाटे है, यह आदा किलो गोश है, यह खोटी मीर है, यह पांचे है, हर मिर्ची है, बिसमिल्ला इर अधा दे हूं मैं, यह मिर्ची पॉडर है, एक चमचा, यह हल्दी पॉडर है, आदा चमचा, मैं आप लोगों को बोली थी कभी भी गोश के सिंगा, नमक मिला ती, फिर बाद में थोड़ा मिला ती, चक्के देखे, एक चमचा मिला रही हूं, यह थोड़ा खोटी मीर्ची चमचा में लाएता, अब मेरोंक देखे, ड़िख्या, नमक लोगों को त्वमाजा, और शिखे, पूरा मसाला उल्थी को अब भूने के बाद आप लोगों और सम्ट선वेरल बटला, उल्हारे गोश्रानल यो, पहल नदूर न यह कहतु थी और में, उल्हारे दूर्टों, अब मैं इसमें थोड़ा साइग लास पानी दालूंगी ताकि गोर्ज गल गया है यह गोर्ज गल गया बद तमाटे दालूंगी अब मैं यह कूकर करने कर लगा रहे हैं तीन सीटी को मैं कूकर को टार लोगी माशलेला माशला देखिए अच्छा सा गोष गल गया है थोड़ा सा भूनके में अब अच्छा सा गोष भूने गया है अम इसमें तमाटे दाल रहे हैं यह आदा किलो टमाटे है तमाटे गोष बोलते इसके माशलला बहुत मजे का बनता है यह माशलला बहुत अच्छी बनी है मेरी चत्नी दिखने में बहुत अच्छी है खाने में बहुत अच्छी रहेगी इंच्याला माशलला अब मैं यह थोड़ा खोटी में दा रहे हूं दंपे यह हरी मिर्ची दा रहे हूं माशलला हरी मिर्ची खाने से बहुत अच्छा रहता है अब मैं आपको नम्मक चट्के बतलाओंगे आपको थोड़ा सानम्मक कम है मैं इसमें एक चम्सा नमग दा रहे हूं माशलला आप देख सकते ही तमाटे अच्छे से भूने गए है माशलला बहुत अच्छी चट्टनी बनी है माशलला यह मेरा सालन पक गया है तमाटे गोश की चटनी बन गई है अब मैं आपको चक्के बतलाओंगी खुजबो बहुत अच्छी आ रही है अब मैं आपको चक्के बतलाओंगी इस तमाटे गोश बिस्मिल्ला इल्वानी रहिम यम्मी बना यम्मी मेरी वीडियो को लाइप करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो अगली वीडियो मैं मिलेंगी मैं आप लोगों के साथ अल्ला हपीज